पहले देश के गृह मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए, देश के प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना चाहिए। एक के बदले दस सर लाने की बात प्रधानमंत्री जी ने किया था। कितना सर अभी तक लेके आए हैं प्रधानमंत्री इस देश के, और यह देश सुरक्षित हाथों में है। तो गाल बजा लेने से आप ऑस्कर का विजेता नहीं हो सकते। अगर कोई बम होता तो क्या होता? संसद के अंदर तो तमाम सांसद थे, आज तो पूरी संसद तबाह हो जाती।
संसद के अंदर आज जिस तरीके से कलरफुल स्मोक छोड़ा गया, वो भी दो अनवांछित लोगों के द्वारा, और जो नारेबाजी हुई, क्या ये साजिश है या फिर किसी की सिर्फ शरारत? लेकिन आज ही के दिन 2001 में भी आतंकी घटना घटी थी संसद भवन पर, जब हमला किया था आतंकवादियों ने। हमारे साथ कांग्रेस के नेता हैं, प्रवक्ता हैं, वो बताएंगे आपको। पहले आप राकेश जी ये बताइए कि इस घटना को आप लोग किस रूप में देखते हैं?
देखिए, ये बिल्कुल गंभीर मामला है और स्वाभाविक तौर पे ये घटना देश के लिए चिंताजनक घटना है, लोकतंत्र के लिए चिंताजनक है, राष्ट्र के लिए चिंताजनक है कि जो इतना हाई सिक्योरिटी जोन है नया संसद भवन, उसमें अगर कोई दो व्यक्ति घुस जाता है और चलते हुए संसद में वो कूद जाता है, सांसदों के द्वारा उसको पकड़ा जाता है, तो वो कलरफुल
स्मोक।
स्मोक जो है वो अपने जूते से निकाल के उसको फेंकता है। तो स्वाभाविक तौर पे ये एकदम गंभीर मामला है और ये चिंताजनक मामला है। और हमें यह लगता है, जो सूचना प्राप्त हुई है आप लोगों के माध्यम से, कि वो व्यक्तियों का पास जो संसद में निर्गत होता है वो भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद के द्वारा ही उसका पास बनवाया गया था। तो ये तो और गंभीर मामला है। अब तो प्रधानमंत्री जी को इस पर एक्स तो जरूर करना चाहिए, देश के गृह मंत्री जी को दोनों सदनों में जवाब तो देना ही चाहिए, लेकिन हम यह मांग भी करते हैं कि पहले देश के गृह मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए, देश के प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि 22 साल पहले भी जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार इस देश में चल रही थी तो आज ही के दिन संसद पे हमला हुआ था और हमारे कई सुरक्षाकर्मी उसमें शहीद हुए थे। तो और फिर आज ही के दिन इस तरह की घटना, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी चूक है देश के गृह मंत्री के जो सिक्योरिटी में का जो लोग हैं उनमें। और हम यह चाहते हैं कि देश के गृह मंत्री को तो इस्तीफा देना चाहिए। विपक्ष के सांसदों के ऊपर एक्स और इस तरह की घटना का अभी तक कोई जवाब नहीं, कोई प्रश्न नहीं, ये तो नहीं चलेगा।
लेकिन बीजेपी कह रही कि हाँ ये चूक है, लेकिन इसको आतंकी घटना से मत तुलना कीजिए, ये कोई आतंकी घटना नहीं है। डेढ़ घंटा के बाद ही संसद भवन सुचारू रूप से चलने लगा।
तो आतंकी घटना कैसे होता है, ये तो भाजपा के लोगों को बताना चाहिए कि क्या आतंकी घटना ए के फोर्टी सेवन लेकर के ही होता है? जो वो स्मोक था वो भी एक आतंकी घटना के रूप में उसका शुमार हो सकता है। अगर उसके स्मोक में अगर जहर होता तो क्या होता? या जिस प्रकार वो जूते से निकाल करके फेंका, अगर कोई बम होता तो क्या होता? संसद के अंदर तो तमाम सांसद थे, आज तो पूरी संसद तबाह हो जाती। तो सबसे पहले मैं ये भी कहना चाहता हूं कि वो सांसद की गिरफ्तारी हो जिन सांसदों के रिकमेंड पर इन दोनों को पास मिला है, चार लोगों को पास मिला है, तो पहले उस सांसद की गिरफ्तारी सुनिश्चित होनी चाहिए और फिर गृह मंत्री का इस्तीफा होना चाहिए।
लेकिन बीजेपी इसको बहुत बड़ी चूक नहीं माना, चूक तो मान रही है, वो कह रही है कि इस तरीके से इसको नहीं देखा जाना चाहिए। लेकिन आपको याद होगा कुछ दिन पहले खालिस्तानी समर्थकों ने, आतंकियों ने कहा था कि हम इस तरीके की घटना को अंजाम दे देंगे, उसके बावजूद भी सजग नहीं होना, या सजग इतना था कि फिर भी ये कामयाब हो गए अपने मंसूबे में, इसको कैसे देख रही है कांग्रेस?
देखिए, प्रधानमंत्री जी को एक्स करने से फुर्सत नहीं और देश के गृह मंत्री को नेहरू जी को बदनाम करने से फुर्सत नहीं। सुबह उठ करके नेहरू को कैसे बदनाम करें, कैसे हम विपक्ष के लोगों के ऊपर ईडी भेजें, सीबीआई भेजें, इनकम टैक्स भेजें। तो दिन भर जब प्रधानमंत्री जी और देश के गृह मंत्री इसी साजिश और षड्यंत्र में लगे रहेंगे तो स्वाभाविक तौर पे इस प्रकार की चूक तो होगी और यह चूक बड़ी चूक है।
लेकिन आप लोग तो इसको आ, आ, मतलब आ, खुल के विरोध भी नहीं कर पाएंगे, नहीं तो वो धनबाद में जेल आ, की घटना का याद दिलाएंगे कि भाई वहाँ तो जेल के अंदर घुस के गोली मार दिया।
जेल की घटना और पार्लियामेंट की घटना, ये दोनों घटना का तुलना नहीं हो सकता।
दोनों सुरक्षा में चूक है लेकिन।
बिल्कुल चूक है, लेकिन पार्लियामेंट की चूक ये बहुत बड़ी चूक है। और इसको हम एक जेल की घटना से कर दें या भारतीय जनता पार्टी तुलना कर रही है तो हमको भारतीय जनता पार्टी के लोगों का समझ पे तरस आता है। जिस पार्लियामेंट में देश के प्रधानमंत्री बैठे हों, जिस पार्लियामेंट में देश के गृह मंत्री बैठे हों, तमाम विपक्षी लोग, सत्ता पक्ष के लोग, रक्षा मंत्री बैठे हों, वहां अगर इस प्रकार की चूक होती है तो स्वाभाविक तौर पे ये चूक तो बड़ी चूक है।
लेकिन अब तो बीजेपी कह रही है कि देश सुरक्षित हाथों में है, अब यहाँ सर्जिकल स्ट्राइक होता है, यहाँ सैनिकों के सिर नहीं काट सकता कोई, वो तो बात दूर छोड़िए, कोई देश के तरफ आंख उठा के नहीं देख सकता।
देश के तरफ आंख उठा करके तो ये देखा गया कि पुलवामा में पहली बार आईएसआई ने कदम रख दिया। अब पुलवामा कांड का जांच किसने किया? आईएसआई ने किया। आईएसआई कौन? देश का बच्चा से भी अगर आईएसआई के विषय में लोग पूछे तो वो बताएगा कि पाकिस्तान का एक वो खुफिया एजेंसी जो आतंकवादियों को पनाह देता है, वो आईएसआई हमारे देश के सर जमी पे कदम रख दिया। और कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लोग कि राष्ट्र सुरक्षित हाथों में है। मणिपुर एक महीने से जला, राष्ट्र सुरक्षित हाथों में है। कई हमारे सैनिक शहादत दे दिया इस राष्ट्र को सुरक्षा देने में। अब प्रधानमंत्री जी के हाथों में देश सुरक्षित है। एक के बदले दस सर लाने की बात प्रधानमंत्री जी ने किया था। कितना सर अभी तक लेके आए हैं प्रधानमंत्री इस देश के, और यह देश सुरक्षित हाथों में है। तो गाल बजा लेने से आप ऑस्कर का विजेता नहीं हो सकते। तो ये भारतीय जनता पार्टी के लोग गाल बजा करके अगर समझते हैं कि हम बहुत अच्छा म्यूजिक निकाल लेते हैं तो ये उनकी भूल है, और इसका जवाब इनको मिलेगा 2024 में, मुकम्मल जवाब मिलेगा।
शुक्रिया। घटना की जांच अभी जारी है, हर कोई से राय मशवरा लिया जा रहा है। एहतियात के तौर पे फिलहाल सारे दीर्घा बंद कर दिए गए हैं, किसी बाहरी व्यक्ति को संसद भवन के अंदर जाने नहीं दिया जा रहा है। कांग्रेस कह रही है देश सुरक्षित हाथों में नहीं है, इस बात का कई उदाहरण है, लेकिन गाल बजाने से सत्ता पक्ष को फुर्सत नहीं, इसलिए उनको दूसरा कोई धुन सुनाई नहीं दे रहा। शुक्रिया।
The Followup.in. Like, share, and subscribe.